इते हैं हमारा, जो, हमारा जो टार具त ना वह 79 का यह आइप आत ऑ यह यह मुझे एक ही होता है, इसमें जनरल नहीं है, यह एक ही होता है, इता है, जाते हैं. जो आयल्ट्स होता है उसमें होता जनरल और एकडामिक इसमें सिर्फ एक ही होता है जो दूसरे ना होम वाले कुछ होते हैं कुछ UK वीजा एंड इमिग्रेशन के लिए यह PTE UKVI और कुछ होम से होते हैं यह कुछ भी नहीं करते हैं हम लोग सिर्फ एक तरफ जाते हैं अच्छा जी मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूं आप लोग ने क्वेस्टिन त्यार करें जो बचल सीखरा होता है जो स्टूडेंट सीखरा होता है उसके जुरूर कोई कहीं पर आपको कोई मसला आ रहा है कोई क्वेस्टिन है तो वह आपने पूछना आकर आपके पूछने से बाकियों का भी फाइदा होगा हो सकता है अगले बंदने किसी ने वह चीज़ें नोटी न की हो तो ये काम हम अपनी के उपर करेंगे कोई प्रेशर निया कि हमन आप पूछ सकते हैं मैं आपको छोटा सा ओवर्व्यू देता हूं कि इसको इसको कैसे करें सही तरीके से अंदर कुछ फंक्शनलिटी है हर एक क्वेस्टिन के साथ जैसे मैं आपको दिखाता हूं फॉर एक्जेंपल डिडिंग एंड वैटिंग फिलें दे ब्लैंक्स में चलता है आपने इसको एक तो लैप्टॉप से ही यूज करना है क्योंकि एक्ट्वल एक्जाम में भी आपके सामने स्क्रीन ही होने वाली है जो लोग मुबाइल से करते हैं उनको शायद उनकी आँखें सेट नहीं हो पाएंगी इस तरीके से तो आपको प्रेक्टिस भी लै हों यह क्या चीज़े हैं यह कुछ लोग सचना होगा आपने साइब कर ठीड़ने थैना क्यंको में निक रीवे इनकी चैना में भी तता है बताते हैं कि यह कुछ लों मुझे इस तरह का वेले क्वेस्टन आया औप क्योंकि question लंबे होते हैं तो exact तो उनको याद नहीं होते हैं तो multiple people मिलके ना question को set करते हैं कि हाँ यह चीज़ थी, यह चीज़ थी, यह line थी कुछ चीज़ हैं यह mature हो रही होती हैं भी इनके system के अंदर और कुछ चीज़ हो चुकी होती हैं को यह फोड़ा सा सीधा कर देते हैं कि अच्छा यह प्रयॉरियटी यह प्रयृरिटी है यह qqs आ रहे हैं एक्जैम के अंदर तो वह कुछ अगर हम क्लिक करें वीकली प्रयॉरिटी के यहीं से डाउंड़ोड हो सकती है अंदर से यह weekly priority हो monthly priority तो आप during practice भी इसको देख सकते हैं और by default यह open भी यही करता है weekly priority करता अब यह बात आती है कि क्या caps की तरह है इसमें भी ऐसे ही है कि अगर हम priority files कर लें तो यह हमें फाइदा देंगे तो उसका जो experience है मेरा तुमको कोई फाइदा नहीं देता मुझे यह सारी priority करके मैंने तो पता नहीं देसंबर के नुवंबर पिछे दो तिन मेले के भी priority files की थी लेकिन उसने कोई फाइदा नहीं दिया क्योंकि different question आए मुझे सारे और बाकियों के जो भी मैने views लिये लोगों उसे भी के APU वाले question आते हैं कि नहीं आते तो वो किसी को भी APU वाले questions नहीं आए so that means के इतनी important नहीं है जिस तरह वो caps के अंदर important होती है recalls लेकिन आप इसको बिल्कुल करें हो सकता है कि आपको कोई exact आजए for example यह reading and writing वाली चीज़े अगर तो reading and writing वाला question repeat हो जाता है फिर तो lucky होगे ना हम कि यह तो हमें पहली हमने एक तफ़ा भी कर ली ना जो आपने fill in the blanks इस तरह के question type यह मैं आपको identify भी कर देता हूं इसकी आप weekly priority बिल्कुल करके जाए अगर तो यही question आ जाता है तो वो आप को बहुत safe करेगा time भी और आपको पहले भी किया होगा confidence भी मिलेगा आपको read aloud को कोई फायदा नहीं करने का क्योंकि read aloud जो आपने वहां पर performance देनी है exam में computer के समने बैठके वो भले आपको आता है या नहीं आता performance आपने देनी है आपने सही पड़ दिया है आपके मापसा आ 10 के अंदर फाइदा हो सकता है क्योंकि इसमें time बहुत कम मिलता है preparation करने का तो अगर आपने एक question APUNI के अंदर कोई 5-7 दफा़ कर लिया है ना तो वो फिर अगर यहां पे आ आ गया तो आपको बहुत फाइदा देगा वो आपको पहले याद हो चुका होगा describe image के अंदर जाएं वैसे आपको 400-500 सुवाल मिल जाएगा कि आप इसका answer याद कर लें लेकिन फाइदा कोई नहीं होगा वो जो आपको समझ लेगती है आप उसको जिस तरह सामने बताया भी हुआ है आप attempt करें summarize written text कोई फाइदा है नहीं ऐसे कोई फाइदा है इसको याद करने अगा कोई फाइदा नहीं है आगे कोई फाइदा नहीं किसी चीज़ का right from dictation का फाइदा हो सकता है और इसमें मज़े की बात यह है कि recalls हम तक आते कैसे हैं कि जो लोगों ने attempt किया होता है वो बाहर निकल के हमें बताते हैं तो यह जो right from dictation है ना यह सबसे आखर पर करता है बंद right from dictation दिये होगे वो भी आपने करके जाने है यह भी आपको क्यों कि इसकी वेटेज भी अच्छी है और आपको अगर आ जाता है पहले से आप देखते हैं तो वह जादा अच्छी बात है ठीक है जी यह था इसको यूज़ करने का तरीका एप यूनी को यूज़ करने का फि इसमें तो बात में चलते हैं अब यह हर रोज आपको यही तरतीब दिखाएगा तो क्या आप हर रोज यही तरतीब करते जाएंगे यही तरह के सवाल नहीं आप यहां से सिलेक्ट करेंगे अन प्रैक्टिस तो ताकर यह आपको सिरफ वह क्वेस्टन दिखा है जो आपने तो आप नए क्वेस्टन कर रहा है ठी कैज़ी यह च्छोटी सी चीज़ें थी जो पहली कि इस्तमाल करने पर मुझे नहीं बथा चली बात में मुझे पता चली तो मैमने सूचा इसके अलावा आप मैं कुछ क्वेस्टन चाहताओं कि क्वेस्टन करें मेरे से और हम उसको और फिर उससे बात कोई आगे को चला है किसी के बूल प्रोसीजर है कि शेरिंग वाला अकाउंट हो सके या कोई इस तरह का शेरिंग के उपर क्या हो सकता है इसमें शेरिंग पर एक लैक्टप चल सकता है और एक मुबाइल चल सकता है जिसके पास मुबाइल आया दो उसको कोई फायदा नहीं होने वाला शेरिंग का जैसे मने बताया ना कि practice कर लेंगा अच्छा यह जो दूसरी चीज़ जब हम यहां पर अंट प्रैक्टिस सेलेक्ट करेंगे ना तो वो कैसे पता लगेगा कि कौन से बंदे ने इसको प्रैक्टिस किया है और यह चीज मैटर करेगी आप डेली के तीस क्वेस्चन मैं आपको बताऊंगा भी कि आपने प्रैक्टिस करने है तो वो यह तो अपके पास फाइल बहुत जल्दी खतम होजेगी आपको फिर पता नहीं चलेगा कि किस बंदे ने कौन सा क्वेस्चन प्रैक्टिस किया तो यह क्या है कि इतनी बड़ी भी अमाउंट नहीं है यह 16 डॉलर लगते हैं आपके 30 डेस के और के अंदर कर चुके होते हैं तो वो यह काफी होता है फिर आपको ज्यादा लेने की जूरूत नहीं पड़े तो यह क्या हम इतनी इतना एक्सपेंस करके यहां तक आए हैं तो यह एक आठ डॉलर के लिए यह मेरा नहीं ख्याल वर्थ इट कि हम इसको शेरिंग पे लें हर ब असलाम लेकुम समी भाई जी वालेकुम स्लाम कर रहा हूं तो उसमें मार्क्स कभी-कभी तो आच्छे आ जाते हैं लेकिन कभी नहीं आते सिक्स्टी क्रॉस नहीं होता है सिक्स्टी फाइव तक आते मैकसिमा तो वह मैंने देखा कि मलब आपने बताया कि मलब शुरू के थोड़े से करने और पर एंड का वर्ड करने ले अच्छा एक मिड में एक स्क्रीन दो बारे शेर करता हूं नहीं मुझे बताना है कि यह मेरी स्क्रीन का साउंद जिए मैं पले करूंगा वाप तक आता है यह स्क्रीन आई आप तो चल बढ़े अच्छा यहां पर ना यह यह अलड़ी प्रेक्टिस्ट क्वेस्चन पड़ा हुआ यह मेरा नहीं है लेकिन यह किसी ने किया है मेरे काउंट से क्योंके मैं यूज नहीं करता है तो मैं इसको दिया हूँ तो यह देखते हैं यह इसको कैसे क्या बोलता है scientific beneficiary frequently asking the question is smart इसने बोला scientific beneficiary फिर आगे frequently asked questions कारें साइंटिफिक बेनिफिक्रीशनी उडिक्यशनी सणरी यहां सी वो मैंनेли तो यह आप पकड़ा तो यह जो आप नंबर देख रहा ना 81 आउट ओफ 90 इस question type के अंदर मेरे नजदीग APU नहीं जादा नंबर देता है सबी को जबके हमें actually पता होना चाहिए कि हम इसको सही बोल रहे हैं कि नहीं बोल रहे हैं अब यह मुझे पता था कि यह question मैंने attempt नहीं किया यह एक लड़के ने attempt किया है तो मुझे फ़री आया है कि मैं इसको देखने को सही कि यह इसके 81 सही भी आया है कि नहीं है तो अब जो मैंने इसको सुन लिया है कि इसने सही बोला नहीं है इसने सिरफ बोला scientific beneficiary frequently asked questions यह सही नहीं है जो आपने भी अभी बोला कि शुरू के अब इसको attempt कैसे करते हैं चले हमने पहले इतनी detail में नहीं देखा था आज हम detail में देखते हैं कि हम इस question type को attempt कैसे करें इस लड़के ने fluency के अंदर 90 by 90 points हासिल कर लिया क्योंकि इसने बोला fluent है बेशक जो भी बोला है चार लफज ही तीन लफज बोलें इसने सही scientific beneficiary और frequently बाकी नहीं सही बोलें इसको 90 by 90 मिल गया है and same is the case with Pearson अगर आपके fluency में नहीं अटकते हैं हम लोग तो 90 by 90 marks fluency में आ जाते हैं अब चलते प्रोनाउसियेशन के तरफ प्रोनाउसियेशन भी इसकी ठीकती हमें पता लगा कि इन्होंने जो लफज बोलें scientific beneficiary frequently asked questions बोले तो सही है ना बने गलत लफज बोलें इसके marks अच्छे आया है 84 out of 90 अगर यह जादा कलियर लिए बोल लेता तो यह 90 by 90 ही थे and same is the case with Pearson actual exam अब आ जाते content के उपर content की नहीं least priority होती है यह जितने भी speaking के module है content की least priority होती है अगर हम जिन भाईयों ने बहनों ने मेरे देखे होंगे language academy के lecture 2 और की video और दूसरे lecture देखे होंगे तो उसमें भी वो बताता है कि five marks are there for fluency यानि इक्वल नहीं है कि पांच नमबर इसके हैं पांच नमबर प्रोनाउसेशन के हैं पांच नमबर फ्लॉएंसी के हैं पांच नमबर प्रोनाउसेशन के हैं only three marks three marks content के हैं तो content priority नहीं है इसके अंदर priority है प्रोनाउसेशन एंड फ्लॉएंसी अब हम क्याते हैं कि हमने तो जाना है 79 points के लिए यहां पर सारे 79 points के लिए जाएंगे ना अपनी try करेंगे अब एक तो student का case होता हम यहां पर बैठे ही कोई नहीं है student student को तो यह कह सकते हैं कि यार ना एक लफज इदर से पकड़ना तो यह आप इस scenario के ऊपर जो आना आपके यह 50, 60, 65 नमबर आ जाएंगे लेकिन हमारा case है कि हमने लेने है 79 तो जो YouTube वीडियोस होती है ना इस तरह कि उस से थोड़ा सा हमें आगे आना पड़ेगा professional site पहना पड़ेगा अब आपको content भी content बोल गए ना हम 50% of the content जो Pearson को समझ भी आए और हमने बोला भी ठीक तरीके से और अनॉसेशन ठीक हो तो फ्लूएंसी ठीक हो तो हमारे पास 100% marks इसमें आगए 100% फ्लूएंसी में आगए यहां पर हमारे marks 3 में से 2 हो जाएंगे यानि दो हो जाएंगे 50% marks नहीं कटे marks कटे हैं 33% जब हमने 50% sentence बोला है तो अगर हम 50% of the sentence भी नहीं बोल पाए हम बोले हमने को दो तीन लफ़ज तो फिर हम हमें यह तीन में से एक number देतेगा फिर भी कि चलो कुछ तो कुछ तो लफ़ज बोले है ना इसना अब यह difference है यह difference है 79 नंबर लेने वाले में और 65 नंबर लेने वाले में 79 वाला जो ना वो यह content ज्यादा ही बोलेगा अब यह standard जो है ना 50 से 100 50 परसेंट बोलने वाला यह हमने खुद बनाया हुआ आपके मेरे जैसे बंदों नहीं बनाया हुए standard बियर सन्ने कभी लेक नहीं किया अपना criteria लिए so what we do is to try to speak maximum of the words अब यह इतना जो sentence है ना यह कोई मसला ही नहीं है अब इसमें कितने लफज है एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ कुछ भी नहीं है यह यह तो यह तो पूरे 100 परसेंट हम करेंगे तो हम समझेंगे अच्छा हम हमारे चांसिस बहुत अच्छे हैं कि हम 79 एचीव करा जो आएंगे बड़े यानि आगए को बारा वर्ट्स का आगया sentence तो फिर तो मुश्किल होगी तो मैं भी नहीं बोल पाया मेरे कुलीग भी नहीं बोल पाई सारे sentence is 100 परसेंट तो उसमें हम कहते हैं कि अच्छा या ठीक है अगर 50 परसेंट भी हम बोल लेते हैं ना इसमें से तो इट्स ओके होगा क्या जब आपके समने sentence बोला जाएगा ना लबा सारा तो आप वहीं पर थोड़ा सा हो जाएगा कि लो जी मैं तो 100 परसेंट बोल ही नहीं पाई मूँगा अब वो 100 परसेंट का चेकर में 25 परसेंट भी निकलेगा मूं में से तो यह हमें चीज़ पहले से पता होनी चीए कि अच्छा मैं 50 परसें उसमें से भी लाजमी नहीं है कि 100 परसेंट ही सही निकले हो सकता है कि लफज दो लफज उपर नीचे हो जाएगा तो दिस इस वर शूद बी प्रेक्टिसिंग ओफ कोई अगला क्वेस्टन देखना है जिसमें थोड़ा सा लंबा लंबा सांटेंस हो अच्छा है ये बहुत हलका सा सेंटेंस था अच्छा है ये बहुत हलका सा सेंटेंस था दो तरीके हो सकते हैं या तो आप इसको सुन लें और इसको डिरेक्ली बोलते हैं दूसरा तरीका ही हो सकता है कि आप इसके इनिश्यल्स कुछ लें और फिर आप उस इनिश्यल्स से स्टार्ट लें और फिर आगे जो आपको मुह में आता है बस आप फिर बोलते जाएं वो कैसे होगा अब यहां बेना हम इसी एक्जेम्पल लेकर चलते हैं अब आपने अगर तो आपके पास कॉपी पैंसिल है तो आप इसके इनिशिल्स ले भी सकते हैं कुछ जिनके पास अवेलेवल हैं भी कॉपी पैंसिल बाकी वो वैसे सुन लें के प्रैक्टिस कैसे करें जब यह शुरू होगा तो आपने शुरू के चार पांच छे जितने वर्ट्स के इनिशिल्स ले सकते हैं साफ सुत्री हैंट्राइटिं के अंदर वो आपने ले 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 ल पीजल्स ले लिए लिए अपने इस के आपने इस मुझेन ले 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 लुए मैंट के अंदरी अब मैं के करूं होगा मेरे पास बचेंगे जब ये एंड होगी ना ये आडियो एंड होगी तो आखर में एक सेकंड का तकरीबन स्पेस इसके अंदर ही होगा यानि ऐसा नहीं है कि आवाज खतम होगया और साथ ही रिकॉर्डिंग शुरू होगी तकरीबन एक सेकंड आपको यहीं पर मिल जा हैगी हमें कि आपके रिकॉर्डिंग शुरू हो गई है रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी होगी आपने एक सेकंड यह वाला इसकी लेवरेज लेनी है और जो तीन सेकंड यहां पर मिलेंगे ना आपको तीन सेकंड बाद अगर आप नहीं बोले तो यह माइक बंद हो एंड के उपर और दो सेकंड जब हमारे रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी हो इन तीन सेकंड के अंदर अंदर यह करना है जो मेरे भाई यह नोट्स लेंगे इनिशल्स उन्होंने तीन सेकंड के अंदर अंदर यह करना है कि यह इनिशल्स पढ़ने है ऐसा नहीं करना कि य नहीं दो तीन सेकेंड में इनिशियल से स्टार्ट अप लेने हैं कि टी आर ओ का मतलब है दे रिजल्ट ओफ और यह पता लग जाता है आप रेक्टिस करें इस चीज की आपको बता लग जाएगा दे रिजल्ट ओफ दी बस इतना आपने पढ़ लिया अब आप बोलना शुरू करते हैं अब आपको कितनी जल्दी यह इनिशियल से पढ़ना आता है आपकी हैंड राइटिंग साफ है कि नहीं साफ जल्दी लिख लेते हैं जी जी अगर वर्स बिल्कु ठीक हो लेकिन स्पीड स्लो हो और थोड़ी स कि मतलब गाप से पढ़ें तो उसकी मार्किंग कैसे होगा लेकिन वर्स बिल्कु ठीक हो नहीं वह फ्लूएंसी के उपर हिट होगा और आपको मैंने बताए कि फ्लूएंसी के मैटर ज्यादा है प्रोनॉंसेशन के मैटर ज्यादा यहां पर हिट होगा पर इक्जेंपल यह ऐसे न कि इस तरह पढ़ लेंगे दा रिजल्ट ओफ दी एक्सपेरिमेंट इंडिकेट्स दैट फर्दर रीसरच इस नेड़िया डूब गए पर यह तो यह अगर हम इस तरह बोलते ते ना दे रिजल्ट ओफ दे एक्सपेरिमेंट रिसर्च इस नेड स्टाइड करता है कि आप दोनों तरीकें हैं आद एक एक डिन जो आएक एक पूरा तरीका करके देखें मैं मैं परसिनली न कि ईनी लेता ता इंतु स्ट़ंडीज ओफ माइ प्रैक्टिस फृर मनें सोच है यह एक दर ले के तो देख़ों रा इनीशल्स क्या होता फिर किया है फिर वो मैंने एक दिन लिया तोौव मुझे शूट कर गए और बहुत सरे कोलिक्सकों नहीं भी सूट करते है मैं समीन भी ने लेती है इनीशिल्स मैं समयन कहते हैं मैं इसको एकुरिट सिक्वेंस के अंदर बोलना आगर ये रिजल्ट का लफद मैं बात में बोल देता हूँ तो इसमें प्रॉब्लम है इसमें content में नमबर कट गे मेरे तो मैं एक अच्छा start ले सकता हूँ अगर मेरे पास initials होंगे This is my theory और जो आपने भी ये देखना है आपने दोनों तरीके से करके देखना है कि मैं सिरफ सुन के बोल सकता हूँ या मैं यहां तक अगर मैं याद कर ले तो further research is needed तो यह तो नहीं मुझे बोल जाता sequence the experiment of the results तो नहीं बोल जाओंगा मैं तो अगर यह this is the problem I would suggest आप दोनों काम करके देखे कि आपके यह नहीं है कि APUनी ने आपको कितने नमबर दी है आपको खुद ही पता होगा कि आपने कितना अच्छा परफॉर्म किया APUनी इस question type में आपको जादा नमबर देगा लेकिन actual exam में मेरा खैला वो जरूर इस चीज़ को notice करते होंगे देखा ना मैंने आपको दिखाया पीछे questions उसने लड़के ने बोला है और यहाँ पर question था तो APUनी इने उसको सही करार दिया हुआ था तो जैसे वो read aloud है ना read aloud के इंदर 90 नहीं देता यह बहुत मुश्किल देता है 90 तो repeat sentence में ज्यादा देता है marks तो आप इसको practice करेंगे और यही सबसे ज्यादा scars question type है repeat sentence बाकि सारे असान है जितनी practice करेंगे इसकी उतना ज्यादा अच्छा होगा अच्छा quickly मैं आपके एक चीज़ दिखा देता हूँ कि आपने इसकी practice करनी कैसे है यह page मैं share करूंगा आपके साथ भी group के अंतर इसको easy नहीं लेना किसी ने कि यार यह तो just like another page आ गया हमारे पास तो हम इसको बस छोड़ना आपने क्या करना है यह 48 को हम target करेंगे यह 79 मेरे line को लेकर चलना है आपने read aloud 25 per day practice करने है not less not more वो लोग जो जिनके पास job नहीं है और वो उन्होंने सारा दिन यही practice ही करनी है तो वो यह कर सकते हैं कि एक दफ़ा इसको complete करके ना पूरी फाइल को इस पूरी पूरे column को complete करके फिर दुबारा से आप इसको 25 करें अगर एक दिन में आपने इसको किया ना 125 तो trust me यह नहीं हो सकेंगे फिर आप से यह भी नहीं होगा उस दिन तो थोड़ा-थोड़ा करना है करने सारे हैं so this is designed actually लिए और मैं भी इसको लेकर चला था और 25 इसके करने है रिडिलाउट के रिपीट सेंटेंस आपने 35 करने हैं इससे ज्यदा करने से कोई फाइदा नहीं होगा यानि जिम जाके आपने 10 गंटे गेम कर ले ना कोई फाइदा नहीं होगा वह अदा अदा गंटा बीस दिन करे जादा फाइदा होगा तो जिस आपने यह करना इसके अंदर यह जो स्केप के हैं क्वेस्टन टाइप इसको छोड़ दे क्योंकि यह बिल्कुल भी इंपॉर्टन नहीं है या बिल्कुल वैसी छोड़ भी आएंगे एक्च्वल पीटी एग्जाम में तो इट सोके अच्छ कोशिश करता हूँ जादा मेरा उपर चला जाए तो उसका भी कोई फायदा नहीं है इसको जस्ट वन गो में करें और अपने पास इसका रखें कैसे यह यह मेरा मेरी प्रैक्टिस की एक चेट है जो मेरे सामने आगे थी तो मैंने रख ली यह मैंने क्वेस्टन नमबर लिखें इसको आपने इसी तरह करना है रीडल आउट के अंदर देखें कि 25 इसको लिखें 25 तक नमबरिंग लिखें पिर जितने जितने आपके माक्स आते जाए इसके नीचे लिखते जाए हाँ अगर तो को टैरिबल मिस्टेक हो जाती है जैसे इसके अंदर मेरे से हो गई या 68 आए यानि मैं वैसे ही अटक गया किसी जगा बेजा के पस्ट पस्ट अटेंप्ट के अंदर करना ना बापको डिपीट नहीं करना तो आप बिलकुल करें लेकिन एक आत दफ़ा यह चीज़ सूट करेगी सब के साथ नहीं सूट करेगी कि जी यह मेरे यह 65 आए वो मैं नहीं इसको मुनासिब में समझा क्योंकि मुझे आगे भी बढ़ना है सारे मॉड्यूल्स को मुझे लेकर चलना सिर्फ रीडल आउट का नाम नहीं है बीटी तो आप इससे करेंगे कि इसके अंदर 25 रीडल आउट करेंगे डेली डिपीट सेंटेंस करेंगे 35 डिस्क्राइब इमिज ओनली थ्री वाई ओनली थ्री क्योंकि यह तीन से ही काम हो जाएगा अगर आपको टेंपलेट आती है न तो आपने सिर्फ चेकी करना कैसा है यार मेरी जुबान पर चड़गी है कि नहीं आप तीन दफा ही करेंगे इसको यह इसको एक दफा करने की जरूरत है सिर्फ एक करने की जरूरत है ऐसे अगर दस करेंगे तो फिर दूसरे क्वेस्टिन मुतासर होंगे और आपकी मेंटल कपैस्टी भी मुतासर होगी क्योंकि हम एक लेवल तक काम कर सकते हैं तो वह कि आप किसके अंदर क्या मसला हो रहा आपके साथ for example यह मेरे वाले के वह देखें आप एक नजर तो आप self judgment भी कर सकते हैं कि कि average क्या चल रही है यह read-alouds के average क्या चल रही है 78-80-80-80-80-80-80-80-80-80 के करीब चल रही है सारी average सेवंटी नाइन ड्रॉप होती है 77 तक आती है तो यह वहले लवल आपने लेकर आना है consistency का कुछ लोग मेरे भाई यहां पर क्या करते हैं कि ओह हो समी भाई क्या वाद बता दिया आपने मेरे तो 85 आगए marks वह right within next minutes मुझे मैंसेज आ जाता है मैं उनको कहते हूं यह इस तरह नहीं होता काम क्या मेरी tips को इतनी काम नहीं किए कि आपके एक दम से जो आना वो 85 marks आगए यह consistency के अंदर इसको लेकर आएंगे ना तब मुझे बताना फिर वो बताते हैं कि वह हो आपके tips काम नहीं किए मेरे तो पहले 65 सथा रहत है आप चालीस आ रहें भी इस तरह भी नहीं होता यह आप जब इसको लिख लेंगे ना अपने सामने या वन गो के अंदर ट्राइया करके तो आपको पता लग जाएगा कि actual score क्या चल रहा आपका average और यह सिरफ read aloud के अंदर नहीं करें यह जितने भी यहां लिखियान है question number 35 repeat sentence के साथ भी ऐसे करें यह reading blanks के साथ ऐसा करें इसके साथ भी ऐसा करें फिर यह write from dictation 35 करने आपको इसके साथ भी ऐसा करें तो consistency से अब आप अंताजा होगा मुझे भी और आपको खुद भी कि marks कितने आ रहे हैं सिरफ एक दफ़ा 85 लेकर लोडियां डालने से कुछ नहीं होना और यह जो 65 लेकर रोने से भी कुछ नहीं होगा कि जी मेरे दो 65 आगए यह matter नहीं करते यह consistency matter करते है कि यह क्या चल रह है और अब आप actual exam के अंदर भी confident बैठ सकते हैं इसके उपर किसी का कोई question है अच्छा है कि समझाए किसी को कि मैंने क्या काए जी जी समय वही जबरदस अच्छा होगे बस यह share करेंगे ताकि फिर मिशाला इसके मोड़ी कम लोग सारे करें जी मैं share कर देता हूं और मुझे बड़ी खुशी होगी अगर आप लोग यह अपनी sheets जो बनाएंगे in score वाली वह आप group के अंदर share करेंगे कि जिसके अच्छे स्कूर आ रहे हैं वो उससे बाकी motivation ले सकें कि यह अच्छा हमारे इर्दगेर्दी लोग मुझूद है जो अच्छी practice कर रहे हैं और करें इसको daily ताकि वो जो मैंने आपको बताया ना कि एक ही दिन 10 किंटे exercise करने से आप आदा-दा घंटा भी 20 दिन करेंगे ना तो उसका अ कि और किसी का कोई urgent सा question क्योंकि मीटिंग भी हमारी बस खतम होने वाली है असलाम अलेकुम समी भाई जी वालेकुम असलाम जी समी मैं मुझे यह पूछना था कि जब हम रिपीर sentences में fluency को increase करने के लिए कोई filler बगारा एड़ कर सकते हैं एक्स्टा वर्ड बगारा जी बिल् सब्सक्राइब करें यह वर्स के अंदर है कि हमें समझ नहीं आया आप यह सुनियेगा एक audio मैं आपको सुनाता हूं जी बड़ी इंट्रेस्टिंग से लगए लगए असलाम अलेकूं बड़ाम आपकी लुकेशन पर और फैस फिटने करने को सामने वर्स के सामने कड़ों असलाम अलेकूं यह समझ आये किसी को क्या हुआ यह ना यह मैं समझ ही नहीं कि यह क्या हुआ है अब इतनी प्रेक्टिस आप से आपने करनी है और माशाला हम सारे प्रोफेशनल है कि हमें पता लगता है कि यह क्या हुआ है 50% प्लस जाना वो कहीं नहीं जाते हैं इस केस के अंदर और मैं आपको बताओं मेरे साथ तीनों में मेरे साथ ऐसे हुआ मतलब यह जो लुकेशन बताने वाला ही हाल था उनमें यही वाला हाल था उसके अंदर मुझे नहीं समझाई तीनों दफ़ा मैंने अपना maximum बस potential दिया शुकर अला मेरे शुकर अला के 80 प्लस आ गए हैं लेकिन डाट वस नॉट क्रेक्ट कि मैं 100% क्रेक्ट नहीं करके आया था वो स्टेल क्योंकर मुझे पता था कि मेरे जो बाकी पता नहीं था लेकिन मेरे बाकी जो पिछले सारे क्वेस्टन थे वो ठीक थे तो शुकर अला के 80 प्लस आ गए मेरे लेकिन हुआ ऐसे इस सेनेरियो के अंदर आपके पास option है कि आप फिलर एड करेंगे अब आप कहेंगे कि बाबाजी कहीं location पर खड़े हैं और इनको पता बता दें यह पता बता दें जो फिलर है कि किसी ने बोला नहीं है इस तरह